अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, welcome to Ammi Ka Khazana. आज हम fish ka anda ki bhurji बनाएंगे।
अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें और बेल के निशान को प्रेस करें।
Fish ka ande ki bhurji बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम अंडा लिया है मछली का, और इसके लिए हमें कुछ मसाले चाहिए। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा छोटा चम्मच काला नमक। इसे हम बहुत ही कम मसाले में और बहुत ही टेस्टी बनाकर तैयार करेंगे। अब आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। 3 बड़े चम्मच मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। इसे हम मस्टर्ड ऑयल में ही बनाएंगे। इसमें तेल ज़्यादा लगता है, इसलिए हम 3 बड़े चम्मच लिए हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसी में हम अंडे को डालेंगे आहिस्ता आहिस्ता। इसे सारा मैंने डाल दिया है। अब इसी में हम ये सारा मसाला जो निकाले थे ये डाल देंगे। डालकर इसे हम लो फ्लेम पर इसी तरीके से भूनेंगे। पहले हम इसको अच्छी तरीके से सारे मसाले को मिला लेते हैं। अब देखिए 2-3 मिनट हो गया है इसे हमें चलाते हुए। तेल हमारा देखिए काफ़ी हद तक अब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसे हम चम्मच की मदद से आहिस्ता आहिस्ता इसे हम तोड़ देंगे। तोड़कर इसे हम अच्छी तरीके से भून लेंगे। अब इसे हम आहिस्ता, बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे हम आहिस्ता आहिस्ता भून लेंगे ताकि हमारा जले नहीं।
देखिए अब ये हमारा हल्का हल्का ब्राउन होने लगा है। इसे हम इसी तरीके से लो फ्लेम पर थोड़ा हम इसे हल्का ब्राउन कर लेंगे। ये बहुत ही कम मसाले में और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। लेकिन आप इसे जब भी बनाएं तेल पे ध्यान रखिए, क्योंकि इसमें तेल ज़्यादा लगता है। अगर आप तेल कम डालेंगे तो ये उतना टेस्टी और ज़्यादा अच्छे से लाल नहीं होगा। आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। मैं और अच्छा अच्छा वीडियो बनाऊंगी। आप लोगों का अगर साथ रहा तो इंशाअल्लाह मैं बहुत अच्छी अच्छी वीडियो डालूंगी। और मुझे कमेंट्स ज़रूर करते रहें, कमेंट्स आपका पढ़कर मुझे बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए अब ये हमारा रेडी होने लग गया है। अब इसे हम 5 मिनट तक और इसी तरीके से चलाएंगे, चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे लगता है, ये जलने का डर रहता है। हम इसे यूं ही इसी तरीके से चलाते रहेंगे। अब ये हमारा बनकर रेडी हो गया है। इसे बनने में बस 15 से 20 मिनट के अंदर ये हमारा बनकर रेडी हो जाता है। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। ये हमारे fish ka anda ki bhurji बनकर रेडी है। इसे आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स करके बताएं मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।